स्टूडेंट को अटेम्प्ट पर मार्क्स दिए गए हैं। जिन स्टूडेंट्स ने अपने कॉपीज को भरा है उनको अच्छे मार्क्स दिए गए हैं। जिन स्टूडेंट ने अपने कॉपीज में सभी क्वेश्चन के आंसर अटेम्प्ट किए हैं उनको भी अच्छे मार्क्स दिए गए हैं, या फिर कहिए कि शानदार मार्क्स दिए गए हैं। इन सबसे बढ़कर जिन स्टूडेंट ने प्रॉपरली अपने क्वेश्चन के आंसर दिए हैं उनको इवन फुल मार्क्स दिए गए हैं और फेलिंग परसेंट को डिक्रीज करने की मैक्सिमम कोशिश है, मतलब कि नियरली जीरो लाने की कोशिश है। वैसे भी ICSE एंड ISC 2023 में फेल करने की दर 100 भी हो जाए, नंबर 100, 100, तो वो मैक्सिमम होगा। आखिर बातें क्या हैं? तो यहाँ पर CISCE कहता है और उसने इस तरह की बातें कॉपी चेकिंग के दौरान अटेम्प्ट की और रिजल्ट में अब डेटा प्रोसेस के दौरान रिफ्लेक्ट हो रहा है कि स्टूडेंट को अटेम्प्ट पर मार्क्स मिले हैं और ये नियरली सभी सब्जेक्ट में है। ऐसा नहीं कि किसी स्टूडेंट ने मैथ में या फिर अकाउंटेंसी में या इकोनॉमिक्स के मैथमेटिक्स में, ज्योग्राफी में या बायोलॉजी में आपके जहां पर न्यूमेरिकल सेक्शन होते हैं जेनेटिक्स वाले, या फिर वहां पर जिस तरह के सम और कैलकुलेशन की गुंजाइश बनती है और स्टूडेंट ने अटेम्प्ट किए उसको मार्क्स नहीं दिए गए। आपको मैं बताता हूं, ये तीन प्रोसेस हैं जिसके आधार पर स्टूडेंट को ओपनली मार्क्स दिए गए, या यूं कह दीजिए कि स्टूडेंट ने डिजर्व किया, मार्क्स दिए गए। CISCE ने जो भी अपने इंस्ट्रक्शन एग्जामिनेशन से पहले दिए थे कि स्टूडेंट की हैंडराइटिंग अच्छी होनी चाहिए, लेकिन एग्जामिनेशन में इस बात को लेनियंटली बरता गया। बहुत सारे स्टूडेंट की यूनिक आईडी और इंडेक्स नंबर में गड़बड़ियां हुई, कहीं छूट गए, कहीं पर गड़बड़ हुए, और इन बातों को भी इग्नोर किया गया क्योंकि जिस सेंटर पर ऐसे यूनिक आईडी और इंडेक्स नंबर में गड़बड़ी हुई है उस सेंटर के होम सेंटर होते हैं। सेंटर इंचार्ज से पूछा गया कि इस स्टूडेंट के यूनिक आईडी या इंडेक्स नंबर या तो लिखे नहीं है या फिर गड़बड़ है, तो इसके पहले वाले स्टूडेंट के यूनिक आईडी और इंडेक्स नंबर क्या है और इसके बाद वाले स्टूडेंट के यूनिक आईडी और इंडेक्स नंबर क्या है, और इसके आधार पर यूनिक आईडी और इंडेक्स नंबर को करेक्ट किया गया है। किसी स्टूडेंट को यूनिक आईडी और इंडेक्स नंबर के आधार पर नहीं रोका जाएगा। दूसरी बात कि स्टूडेंट ने अपनी कॉपी को खाली छोड़ के आए हैं, उनके फेल होने की बातें भी बनती है, नहीं तो ऐसे स्टूडेंट जब जिन्होंने प्रॉपरली क्वेश्चन के आंसर को लिखा है और उन्होंने अटेम्प्ट किया है, और अटेम्प्ट मतलब ये नहीं कि आपने कुछ भी लिख दिया और मार्क्स मिलेंगे। याद रखें मैं क्या कह रहा हूं कि अटेम्प्ट किया है, और बहुत सारे एग्जामिनर कंफर्म करते हैं कि कंसर्न्ड आंसर लिखा है। फॉर एग्जाम्पल मिरांडा का हार्ट फेल्ट कन्फेशन है, इसको अगर था तो इससे संबंधित यदि मिरांडा के स्पीच को या पोर्सिया के थॉट को भी मेंशन कर दिया गया तो वहां पर उसको मार्क्स दे दिए गए। इसी तरह से अकाउंटेंसी में किसी मैथ को स्टूडेंट ने अटेम्प्ट किया और उसको उसने बनाया नहीं, कंप्लीट नहीं किया, लेकिन प्रोसेस के साथ आगे बढ़ा या स्टेप वाइज क्वेश्चन लिखे, उसके बाद कुछ स्टेप तक बनाए, फॉर्मूला को भी लिखने का प्रयास किया, तो वहां पर प्रोसेस पर मार्क्स दिए गए। अटेम्प्ट का मतलब है कि स्टूडेंट ने जिस तरह से न्यूमेरिकल्स को बनाने की कोशिश की और न्यूमेरिकल्स को स्टेप वाइज सॉल्यूशन देने की कोशिश की है, वहां पर सीआईएसई ने स्पष्ट रूप से कहा है कि स्टूडेंट को मार्क्स दे दीजिए और एग्जामिनर कंपेल्ड थे मार्क्स देने के लिए। यहाँ पर मैं बता दूं कि कंसर्न आंसर मतलब कि आंसर से रिलेटेड आंसर, जैसे कि हिस्ट्री और सिविक्स में Indus valley civilisation class twelfth को लेकर था, या फिर क्लास टेंथ में जो क्वेश्चन पूछे गए उसको लेकर फर्स्ट वर्ल्ड वार या इनसे संबंधित, तो वहां पर यदि स्टूडेंट ने उसके कॉज को भी लिख दिया इफेक्ट और सॉल्यूशन में, तो वो उसको भी मान के चला जाता है कि स्टूडेंट ने एटलीस्ट कंसर्न आंसर लिखा। कंसर्न आंसर पर फुल मार्क्स का प्रोविजन नहीं है, लेकिन हाफ मार्क्स का प्रोविजन है, मतलब कि आउट ऑफ फोर मार्क्स आपको टू मार्क्स मिलेंगे ही मिलेंगे। इसी तरह से out of six marks three marks deserve करते हैं और इस तरह से स्टूडेंट के ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है काफी इंक्रीज किए हैं, इनहेंस किए हैं, और यह ICSE and ISC 2023 के रिजल्ट में अब रिफ्लेक्ट होने वाला है। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि यह result the best ever result in last five years है। तो बने रहिए इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को शेयर करना याद रखिए।